जहिन स्वाग करता हूँ आप सुभी कि हमारे प्रडूप चनल सुल्जश आमी त्यारिपो तो दोपर के एक बच चुके हैं और आज चुका हूँ मैं आपके बीच आज की इंडियन आमी के जिके जीसी स्पेसल क्लास को लेकर आज का जो हमारा टॉपिक है देखिए वो रहेगा प्रमुख खिलारियों के उपनाम से जुड़े हुए जो भी क्यूशन से उसको आज हम सब करने वाले हैं आज का क्लास हमारे लिए बहुत-बहुत बहुती ज़्यादा इंडियनामी के इक्जाम्स के पॉइंट और व्यूश से ऐसे तो जो भी क्लास्ट आपके एक बज़े ले जाती है जो भी टॉपिक आपको करवाई जाती है वो वही topics होती हैं जिनसे कि आपके questions आएं ज्यादा तर आपके exams में देखने को मिलें इंटेनामी के लेकिन ये जो topic है ये उन सभी से भी सबसे ज़्यादा important है क्योंकि इस topic से प्रमुख खिलाने के उपनाम से related topic से हर साल एक से दो questions हर एक यारों में देखने को मिली जाते हैं जिससे हम आपके लिए और भी अच्छी तरीके से काम कर पाते हैं और उसके साथ साथ जो भी हमारी YouTube चैनल पे नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को all पे जरूर शेट कर दिजिएगा classes की routine सभी को याद रखिएगा रोज दो फर एक बज़ जो आपका Indian Army का GKGS का class आता है और रोज साम साथ बज़ जो आपका देखो Indian Army का previous year क्यूशन पेपर का class आता है तो आप सभी हमारी दोनों classes में हमारे साथ जरूर जुड़े और उसके साथ साथ एक और बात की telegram group channel की already बन चुकी है ठीक है 2300 से ज्यादा बच्चे जो है उस group में joined हो चुके है तो आप सब भी telegram group के साथ जरूर join हो जाए जुन्धों ने अभी तक telegram group को join नहीं किया है telegram group को join करने का कोई भी charge नहीं आप से free of course telegram group से जुड़ सकते हैं नीचे description box में telegram group का link है अगर link काम ना करें तो यूट्यूब चैनल का नेम है सुल्जर श्रामीतियार उसको search कर लिजएगा telegram में आप सब आटोमेटिकली join हो जाएगा telegram group में देखिए आपको classes की PDF में देते रहता हूँ उसके सबस्त आपके साथ important questions जो की इंडिया नामी की एकजाम में आ रख सकती है या पिछले वर्सों में आई हुए हैं वो मैं share करते रहता हूँ और भी बहुत सारी important जो बाते हैं वो आपके साथ telegram पे हो जाती है तो सभी telegram group से ज़रूर जुड़ जुड़ जाए तो चले शुरू करते हैं आज की class को question number one के साथ question number one देखो यहां पे आपका क्या दिया हुआ है कि हौकी के जादूगर किसे कहा जाता है where does the hockey magician go किसे जो है हौकी का जादूगर कहा जाता है whose nickname is hockey magician किसे बोलते है major ध्यानचंद को PT USA को, Mary Combs को या फिर स्वरव गांगली को किसे जो है हौकी के जादूगर के रूप में जाना जाता है यह जो है आप सब को यहां पर बतानी है तो देखे होकी का जादूगर किसको कहते हैं तो होकी का जादूगर जो है बुला जाता है मेजर ध्यान चंद को और इंडियन आमी में 2017 से लेकर 2021 तक के ज्यादा तर ARO के पेपर में आपको ये किविशन देखने को जरूर मिलेगा होकी का जादूगर किसे कहते हैं तो सभी का ध्यान में रहेगा option A जो है इसका right answer है चलिए next किविशन करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है कि उलनपरी के नाम से किसे जाना जाता है who is known by name of उलनपरी मेजर ध्यान चन, पीटी उसा, मैरी कोम या सौरवगाउली 2020 के पेपर में ये किविशन आया हुआ है सभी कोई बताइएगा कि उलनपरी के नाम से जो है किस खिलाडी को जाना जाता है उलनपरी जो है किसको बोलते है तो लगबग सभी ने पढ़ रखी है उलनपरी के नाम से देखिए जाना जाता है पीटी उसा को राइट आन से क्या होगा तो option B पीटी उसा ठीक है चलिए next question करेंगे जो की देखिए यहां पर आपका दिया हुआ है next question है कि flying sick किसे के नाम से किसे जाना जाता है who is known as flying sick स्वारवगांगुली, मिलखा सिंग, हरबजन सिंग या मैरिकॉम अब यह जो question है इतनी बार आया हुए कि आप count नहीं कर सकते हो इंडियनामी का mostly, mostly repeated question है सभी को बताएगा कि flying sick के नाम से जो है किसे जाना जाता है बहुत ही अच्छा question और इंडियनामी में ज्यादा तर प्रतिव वर्स हर बार पुछे जाने वाला question तो flying sick के नाम से किसे जानते है तो flying sick के नाम से देखी जाना जाता है मिलखा सिंग जी को ठीक है ध्यान बर रखेगा flying sick के नाम से किसे जानते है तो मिलखा सिंग जी को जानते है अब यहीं देखे क्यूशन को थोड़ा सा एक और तरीके से पूछा हुआ इंडिया नामी ने कि मिलका सिंग का उपनाम क्या है तो याद रखेगा मिलका सिंग का उपनाम क्या है तो वो flying sick है ध्यान बर रखेगा इस चीज को चलिए next question को बढ़ेंगे जो कि देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है यहै कि Rawalpindi Express किसका उपनाम है what is the name of Rawalpindi Express which nickname whose nickname is Rawalpindi Express Miracom Soeb Akta Harbidjan Singh या पर पेले किसका nic preparations जो है Rawalpindi Express के किसे जो है Rawalpindi Express के नाम से जयना जाता है तो देखिए जो Rawalpindi Express है यह बुला जाता है Soeb Aktaar को right answer क्या होगा तो option B सोईब अक्तर ठीक है चलिए निक्स्क्रेशन के पर बढ़ते हैं जो कि देखिए यहां पर आपका दिया हुआ है यह है आपका कि कि यहां यह को जानते हैं चलिएने इक्सक्रेशन करेंगे यहां पर देखो आपका कि Superman क्या लिखाओ देखो Super Supermom ठीक है यह जो है यहाँ पर थोड़ा सा मिश्टेक होगा Supermom होना चीए था मैम नहीं mom होगा ध्यान में रखिएगा Supermom ठीक है Supermom लिखा होना चीए था Supermom के नाम से किसे जाना जाता है whose nickname as super mom Maricom, Harbazan Singh, Pele या फिर Maricom, option team में Maricom ही है, चलिए बताने कोशिस किजिए answer क्या होगा, किसे जो है super mom के नाम से जाना जाता है, ठीक है जल्दी answer करेगा सब कोई, तो देखे super mom जो है, बोला किसे जाता है, तो super mom बोला जाता है, Maricom को याद रखेगा, ARD दोनों से ही है, जो भी बता रहो, ARD दोनों से ही होगा, ठीक है Maricom, चलिए description करेंगे जो कि यहाँ पर देखो, आपका दिया हुआ है यह है, पाकिर डाइनेमो, ठीक है क्या लिखा हुए देखो, पाकिर डाइनेमो, किसका उपनाम है, whose nickname is पाकिर डाइनेमो, लिएंडर पेस सौरफगांगली, विसुनात आनन्द या फिर हर्बजन सिंग, किसे जो है पाकिर डाइनेमो के नाम से जाना जाता है यह आप से कोई यहाँ बता नहीं है, तो ध्यान में रखेगा पाकिर डाइनेमो के नाम से जाना जाता है देखो लेंडर पेस को राइट आंसर क्या होगा तो option लेंडर पेस जो लेंडर पेस है इन्हें देखिए पाके डाइनमो के नाम से जाना जाता है चलिए नेक्स्क्रिप्शन करेंगे जो की है यहाँ पे देखो आपका कि बंगाल टाइगर क्या लेकाओ है बंगाल टाइगर के नाम से किसे जाना जाता है लेंडर पेस सौरव गांगुली विस्वनात आनंद या पिर हरबजन सिंग किसे जो है बंगाल टाइगर के नाम से जाना जाता है यह जो है आप सबको यहाँ पे बता रहेंगे जिनो ने भी भी तक क्लास को लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक बटन प्रेस करिए उसके साथ साथ सेर करिए हमारे और वे फ्रेंस के साथ जो भी मारे स्यूटिब चैनल पर नहीं होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को ओल पर जरू सेट कर लिजिएगा तो बंगाल टाइगर के नाम से किसे जाना जाता है तो देखे बंगाल टाइगर के नाम से जो है जाना जाता है सोरव गांगुली को जिसका अब या answer option B आ रहा है बिलकुल सही बता रहे हो राइट answer क्या होगा तो option B ठीक है चलिए next question करते हैं जो कि यहाँ पर देखे आपक किंडи बोला जाता है यह जो है आप सबको यहां पर बतानी है चलिए सबको यांसे करिएगा और बिना किसी mistake करिएगा ठीक है जल्दे सब करिएगा तो यहां पर देखो जो लाइट निग जी को राइड आनसे क्या होगा तो option C, विस्वनात आनंद ठीक है चलिए description करते हैं जो कि यहाँ पर देखो आपका दिया हुआ है यह है आपका the wall किसका उपनाम है whose nickname is the wall राहुल द्रविड, सौरव गाउली, विस्वनात आनंद या फिर हरवजन सिंग किसे जो है the wall बोला जाता है यह जो है आप सबको यहाँ पर बतानी है चलिए सभी को यह answer करिएगा और जल्दी सा answer करिएगा बिना किसी mistake के करिएगा ठीक है सबको पढ़ाया हुआ है चलिए answer बताएए the wall के नाम से जो है किसे जानते है the wall जो है किसका उपनाम है तो देखे the wall जो है बोला जाता है राहुल द्रविड को जो है आप सबको यहां पर बतानी है चलिए सभी को करवाया हुआ है और जल्दी सा answer करिएगा ठीक है किसे जो है टर्विनेटर बोला जाता है यह जो है आप सबको यहां पर बतानी है तो देखे टर्विनेटर जो है किसे बोला जाता है तो टर्विनेटर बोलते है हर बजन सी को तर्पिडों के नाम से किसे जाना जाता है who is known as Jake राहुल ड्रविड सौर्व गाउंगली विश्मत आनंद या फिर आं धोर्पे किसे जो है तर्पिडों के नाम से जाना जाता है यह जो है आप सब को यहाँ पर बताना है जल्दी सांसर करियेगा बिना किसी मिश्टेक के साथ सभी कोई बताईएगा क्या होगा right answer तो तरपीडो के नाम से जो है देखिए जाना जाता है यान थोर पे को right answer क्या होगा तो option D यान थोर पे ठीक है चलिए next question करेंगे जो कि यहाँ पे देखो आपका दिया हुआ है next question है आपकी सभी answer करना और जल्दी से करना बिना किसी mistake के साथ करना तो जो आपका Indian Express किसे बुला जाता है तो Indian Express ध्यान दिजेगा Indian Express जो है बुला जाता है देखिए आप सब पेस एवं भूपती को right answer क्या होगा तो option C पेस एवं भूपती ठीक है ब्लैक पर्ल किसे जो है ब्लैक पर्ल के नाम से जानते है यह जो है आप सबको यहां पर बतानी है चले सबको यहां से करेगा ब्लैक पर्ल किसको बोलते है राहुल द्रविट को सौरव गांगली को पेले को या फिर यान्थोर्पे को किसे जो है ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है यह जो है आप सबको यहाँ पर बतानी है चलिए सबको यह आंसर करेगा ब्लैक पर्ल जो है किसे कहते हैं ठीक है सबको बतानी है बहुत इंपोर्टन किप्शन है 2016 के पेपर से continue यह आपका 2021 तक आया हुआ है सबको बताईए जो भी 28 मार्श 2020 को पेपर हुथी जीडी के उसमें भी description को दिखा गया था ब्लैक पर्ल किसे कहा जाता है यह जो आप सबको यहां पर बतानी है तो ब्लैक पर्ल किसे बोलते हैं तो सबको पढ़ा जा हुआ है न राइट आंसर क्या होगा तो option सी पेले जो पेले हैं इनको देखे ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है चलिए तो आज चलो तो अब मै यहां पर आपको एक homework दे रहाँ ठीक है आपके लिए मेरी और से एक homework है जो यह है आप सब मुझे बताओगे कि little master किसे कहा जाता है ठीक है little master के नाम से किसे जाना जाता है यह जो आप सब मुझे बताएगा little master किसका उप नाम है यह आप सब को मुझे बताना है ध्यान में रहे little master किसका उपनाम है यह आप सबको मुझे बताना है बहुत अच्छा question है बहुत important question इंडिनाम में बहुत बार आया हुगा है ठीक है तो homework आप से पहले सबको बताने कि little master जो है किसे बोलते है little master जो है किसका उपनाम है ठीक है तो चलिए all of you by अब आज की class को यहीं पे इंड करते हैं total आज आपकी 15 questions हुई है little master वाली लेके अब आप सब बता दीजेगा कि 15 में से आप सबने कितने questions ही कि अब आप सब बोलोगे कि आज इतने कम questions क्यों तो देखिए बात है यहां पर topic कि किस topic में आपकी कितने questions निकल कर सामने आते हैं अब जैसे प्रमुख खिलाडियों के जो उपनाम वाला topic है इससे के वाल आपके 15 questions नी बनते हैं तो आपको करवा दिये गए हैं सभी जरूर आंसर कर दीजेगा कि आज आपने 15 में से कितने सही किए उसके साथ साथ और आपको बता नहीं है मेरे को कि आपने जो आपको मैंने homework दिया little master किसे कहा जाता है इसका आंसर आपसे जरूर बताईगा तो चलिए all of you bye अब आज के class क all of you bye have a good day मिलूंगा आपसे सीथे साम साथ बजो all of you bye and have a good day